काफ़ी लोग हैं जो प्रैक्टिकल नॉलेज उनको नहीं होती, बट हाँ ठीक है, वो पढ़ तो लेते हैं, मैन्युफैक्चरिंग पढ़ लेते हैं, बट उनको बेसिक ही नहीं पता कि designing कैसे की जाती है। क्योंकि designing जब आप करना चालू करोगे ना, तब समझ लो कि आप जब designing स्टार्ट करोगे तो 50% मैन्युफैक्चरिंग आपको समझ में आने लग जाएगी कि कैसे होती है, क्योंकि designing काफ़ी ज़्यादा मेन चीज़ होती है मैन्युफैक्चरिंग को समझने के लिए। Hello guys, welcome to the channel Rahul teach. I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं बताऊंगा कि अगर आप मैकेनिकल से हो, सिविल से हो, या फिर आप designing सीखना चाहते हो, सीखना नहीं चाहते, इवन आपको सीखना स्टार्ट कर देना है अपने फर्स्ट और सेकंड ईयर में ही, बल्कि जितना जल्दी हो सके आपको अपने designing के सॉफ्टवेयर पर अच्छी कमांड कर लेनी है। अगर आप स्पेशली मैकेनिकल या फिर सिविल से हो तो, या फिर आप सीखना भी चाहते हो designing, तो designing में काफ़ी अच्छा कैरियर है। और अगर designing सोच के चलिए, अगर आप मैकेनिकल से हो तो कोई भी चीज़ हमें बनानी होती है तो सबसे पहला प्रोसेस क्या होता है? सबसे पहला प्रोसेस होता है designing. उसके बाद ही हम मटेरियल को सिलेक्ट करके उसकी एनालिसिस करते हैं, तब जाके वो मैन्युफैक्चरिंग के लिए जाता है। तो जो सबसे पहली चीज़ है वो है designing. तो designing तो आप लोगों को आनी ही चाहिए, तो उसके लिए आपको फर्स्ट ईयर से ही सीखना होगा। अब आप designing करेंगे कैसे? designing में आपको कंप्यूटर की ज़रूरत पड़ेगी, यस कंप्यूटर की ज़रूरत पड़ेगी। तो कौन से सॉफ्टवेयर हैं जिनको आपको सीखना होता है? तो जो सबसे पहला सॉफ्टवेयर, मैं आपको कुछ सॉफ्टवेयर बताऊंगा जो कि designing के हैं और कुछ बताऊंगा एनालिसिस के। तो सबसे पहले आपको designing से स्टार्ट करना है, फिर आपको एनालिसिस वाले सॉफ्टवेयर सीखने हैं, ठीक है। तो जो designing के सॉफ्टवेयर हैं वो हैं, जो मेन सॉफ्टवेयर हैं, solidworks है, कैटिया है, ऑटोकैड है, फ्यूजन 360 है, प्रो ई है, ऑटोडेस्क इन्वेंटर है। बट मेनली ये थ्री हैं जो कि solidworks, कैटिया, ऑटोकैड, जिनकी इंडस्ट्री में डिमांड चलती है। बाकी और भी नए सॉफ्टवेयर्स आए हैं जैसे कि फ्यूजन 360 है, ऑटोडेस्क इन्वेंटर भी पुराना है, ये भी अच्छा सॉफ्टवेयर है। आप इनमें से कोई भी एक सॉफ्टवेयर अच्छा सा सीख सकते हो। बट अगर आप सिविल के हो तो मैं आपको प्रेफर करूंगा, बल्कि सिविल के तो लोग जानते भी हैं कि उनको ऑटोकैड ही सीखना है, सबसे अच्छे से उनको अच्छी पकड़ कर लेनी है ऑटोकैड में। बट अगर आप मैकेनिकल के हो तो आपके पास चॉइसेस हैं कि आप solidworks सीखोगे, कैटिया सीखोगे, Fusion 360, Inventor, Autodesk Inventor. But मैं आपको बोलूँ कि अगर आप स्टार्टिंग करना चाहते हो तो आप solidworks से करिए। solidworks को काफ़ी अच्छे से सीख लीजिए, क्योंकि जो इसका इंटरफेस है वो थोड़ा सा सरल है, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। और कोई भी आप एक सॉफ्टवेयर अच्छे से सीख लोगे ना तो बाकी सीखने में आपको कोई भी टाइम नहीं लगेगा। मतलब वो एक तरह से आपको चलाने आते हैं, क्योंकि जो टूल्स के नेम होते हैं वो डिफरेंट होते हैं, बट काम तो सारे सॉफ्टवेयर का एक ही है ना, डिज़ाइन करना, तो उसकी कोई दिक्कत नहीं है। आप कोई भी एक अच्छा सॉफ्टवेयर सीख लीजिए, मैं आपको प्रेफर करूँगा। अगर आप मैकेनिकल से हो तो आप solidworks के साथ जा सकते हो। अब मेन चीज़ है कि हम सीखेंगे कैसे, ठीक है। तो सीखने के लिए आप है ना यूट्यूब पे वीडियोस देख सकते हो, solidworks ट्यूटोरियल करके काफ़ी अच्छा चैनल है, उस पर काफ़ी ज़्यादा वीडियोज़ हैं, ठीक है। बट अगर आप बोलोगे तो उससे पहले मैं solidworks पे एक ओवरव्यू वाली वीडियो बना दूंगा, बट उसके लिए आपको कमेंट करना पड़ेगा, खुद से बताना पड़ेगा कि हाँ सच में आप सीखना चाहते हो, क्योंकि कमेंट थोड़े से ज़्यादा होंगे तब मैं उस वीडियो को बना दूंगा। एक ओवरव्यू से आपको ये फ़ायदा हो जाएगा कि आपको पूरा solidworks, जब आप कोई भी सॉफ्टवेयर होता है ना नया, पहली बार आप देखोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा, और आप उस वेबसाइट वो सॉरी जब आप उस चैनल पे जाओगे, विजिट करोगे, काफ़ी अच्छे से समझा रखा है, जीरो से समझा रखा है। बट जो टाइम आपको बेसिक सीखने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, उसमें उन्होंने भी काफ़ी ज़्यादा टाइम दे रखा है वो प्रैक्टिस के लिए। बट मैं आपको एक ओवरव्यू दे दूंगा ना तो उससे आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि हाँ सॉफ्टवेयर का काम क्या है, बेसिकली ये काम कैसे करता है, इसमें क्या क्या टूल्स होते हैं, तो वो चीज़ें भी आपको समझ में आ जाएंगी। और जो बेसिक पार्ट होता है वो भी आप कवर कर ही लोगे कम समय में, तो उससे आपका काफ़ी फ़ायदा रहेगा। बट कमेंट करोगे तब होगा ये काम, ठीक है। मैं आपके लिए जरूर बना दूंगा। और ऑटोकैड के लिए भी बना सकता हूँ, कैटिया के लिए बना सकता हूँ, बट मैंने आपको जैसे बताया कि हाँ जो सिविल के बंदे हैं मैं उनके लिए ऑटोकैड के लिए बना दूंगा एक ओवरव्यू, और जो मैकेनिकल के हैं उनके लिए मैं solidworks का एक ओवरव्यू बना दूंगा, ठीक है। तो designing तो कंप्लीट हो जाएगी, designing में एक सॉफ्टवेयर आपको सीख लेना है। फिर आपको बात आती है एनालिसिस की।
अब पहले हम एनालिसिस को समझते हैं कि एनालिसिस होती क्या है। आपने कोई भी डिज़ाइन बनाया, ठीक है, कोई भी आप प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चरिंग करने वाले हो, जैसे आपने कोई भी पार्ट को एक एग्जांपल ले लीजिए, आपको वो पार्ट बनाना है, ठीक है, तो आपने पहले उसकी designing करोगे, फिर आपने उसका मटेरियल सेलेक्ट किया, बट आपको ये देखना पड़ेगा कि एक्चुअल में ये काम आपका जो आप पार्ट बना रहे हो ये इतना लोड ले पाएगा जहाँ पे मैं इसको यूज़ करने वाला हूँ, या फिर ये टूट सकता है, मतलब कितने लोड पे ये टूटेगा, किस तक, किस लोड तक हम इसको ले जा सकते हैं, मतलब इसकी जो स्ट्रेंथ पता करने के लिए मतलब हम एनालिसिस करते हैं और इसको सिमुलेट करके हम चेक करते हैं कि हाँ ये इतने लोड को वेरी कर पाएगा जिसके लिए हम इसको यूज़ करना चाहते हैं, सस्टेन हो पाएगा कि नहीं। तो उसके लिए हम सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं एनालिसिस के लिए, सॉफ्टवेयर हम यूज़ करते हैं वो है एनसिस, एल्टायर है, हाइपरवर्क्स है, बट मैं आपको प्रेफर करूँगा सबसे पहले आप एनसिस से स्टार्ट करिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको solidworks सीखना है, फिर उसके बाद एनसिस पे आना है, ठीक है। तो अगर आप इधर से भी ओवरव्यू मांगोगे एनसिस वगैरह का तो ये भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। बट सबसे पहले मैं solidworks की बात कर रहा हूँ, क्योंकि अगर आप बोलोगे तो मैं नेक्स्ट वीडियो solidworks के ओवरव्यू पे बना दूंगा। तो स्टार्ट कर दीजिए designing और एनालिसिस, ये सीखना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप मैकेनिकल से हो, ठीक है, और सिविल से हो तो ऑटोकैड, तो यार ये सॉफ्टवेयर तो वो है, ये सब तो आपको आना ही चाहिए। और जो भी लोग designing में इंटरेस्ट रखते हैं तो वो ये तो एक रूट वाली चीज़ है कि सबसे पहले ये चीज़ है कि है ना, ये सब तो आपको आना ही चाहिए, तब तो आप मैन्युफैक्चरिंग तक जाओगे, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस पढ़ोगे, आप सब कुछ पढ़ लेते हो, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस पढ़ लेते हो, ठीक है। हाँ, काफ़ी लोग हैं जो प्रैक्टिकल नॉलेज उनको नहीं होती, बट हाँ ठीक है, वो पढ़ तो लेते हैं, मैन्युफैक्चरिंग पढ़ लेते हैं, बट उनको बेसिक ही नहीं पता कि designing कैसे की जाती है। क्योंकि designing जब आप करना चालू करोगे ना, तब समझ लो कि आप जब designing स्टार्ट करोगे तो फिफ्टी परसेंट मैन्युफैक्चरिंग आपको समझ में आने लग जाएगी कि कैसे होती है, क्योंकि designing काफ़ी ज़्यादा मेन चीज़ होती है मैन्युफैक्चरिंग को समझने के लिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर। और कमेंट करके जरूर बता देना, चैनल पर नए हो तो Subscribe जरूर कर लेना गाइस प्लीज़। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।